हेलो एवरीवन, Savi Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे वेज रोल। वेज रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सभी सब्जियों को काट करके तैयार कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच कुकिंग ऑयल। अब इसमें डालेंगे हम अपनी कटी हुई प्याज। प्याज को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ब्राउन होने तक। मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए हैं, सभी को इस तरह से मैंने लंबे आकार में काट करके तैयार कर लिया था पहले से ही। ये देखिए, अब हमारी प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं इसमें ज़्यादा भी। और मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च ली थी, आप कलरफुल शिमला मिर्च भी ले सकते हैं। सब्जियाँ भी आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए थे, उन्हें भी इस तरह से काट करके तैयार कर लिया था। ढाई सौ ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी ली थी। धनिया की हरी पत्तियाँ डाल करके सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधा चम्मच मैं यहाँ पर लूँगी काली मिर्च और डेढ़ चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर नमक डाला है। ज़्यादा हम इसमें मसाले नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हम ये बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हमारे सारी सब्ज़ी अच्छे से तैयार हो चुकी है भून करके। अब हम इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। हमारी स्टफिंग तैयार है। अब हम लेंगे एक कटोरी मैदा, सौ ग्राम के करीब मैदा है। यहाँ पर आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग सोडा और दो चम्मच कुकिंग ऑयल डाल करके सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अब हम इसका स्मूथ सा डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, बिल्कुल स्मूथ सा डो तैयार कर लेना है। अब हम इसको दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तो चलिए अब इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ करके तैयार कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए, इस तरह से मैंने सभी लोइयों को तोड़ तोड़ करके तैयार कर लिया है। अब हम इसकी रोटियां बेलेंगे इस तरह से। मैं यहाँ पर सूखा मैदा डाल करके, ये देखिए, इस तरह से हमें बारीक पतली पतली हमारी रोटियां बेल करके तैयार कर लेनी है। इस पर हम थोड़ा सा आटा इस तरह से डाल देंगे सूखा, ताकि हमारी रोटियां चिपके ना। ये देखिए, मैं यहाँ पर नॉन स्टिक तवा ले रही हूँ। इस पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, कपड़े की मदद से इस तरह से इसको पोंछ लेंगे। आप चाहे तो टिश्यू पेपर से भी पोंछ सकते हैं। अब हमारी बिली हुई रोटियों को इस तरह से डालेंगे। देखिए, इस तरह से हम इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। अब इस पर डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, दोनों सब तरफ से ऑयल डाल करके इस तरह से हम अच्छे से सेक लेंगे इसको। ये देखिए, हमें इसको लाइट ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेना है। देखिए, हमारी रोटियां बन करके तैयार हो गई हैं। इसी तरह से हमें बाकी की सभी रोटियों को सेक करके तैयार कर लेना है। ये देखिए, ये हमारी रोटियाँ जो हैं बहुत ही क्रिस्पी बनी है और ये देखिए बन करके तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम बनाते हैं अपने रोल। मैंने यहाँ पर एक चम्मच टोमेटो केचप लिया है और एक चम्मच लिया है मैंने यहाँ पर ग्रीन चिल्ली सॉस। इसको इस तरह से रोटी पर फैला लेंगे और जो हमारी स्टफिंग बन करके तैयार हो गई थी उसको हम इस तरह से अंदर से फील कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से फिर हम अब इसका रोल बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से हमें सारे रोल बना करके तैयार कर लेने हैं। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बने हैं हमारे वेज रोल। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएंगे आपके बच्चों को। ये देखिए इस तरह से हम सभी रोल बना करके तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये ज़्यादा क्रिस्पी नहीं चाहिए तो आटा गूँथते टाइम आप उसमें ऑयल ना डालें। आटा गूँथने के बाद जो है उसमें आप ऑयल डाल सकते हैं, उससे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। देखिए इस तरह से हमारे रोल बन करके तैयार हो गए हैं। Thank you for watching this video.